तोस्तों दुनिया में जीतने भी एक्ट्रक्टिब प्रानिया हैं उनमें से सबसे एक्ट्रक्टिब है घोड़े घोड़े को दुनिया के सबसे खुबसूरत जानबरों से एक मानी जाती है और जो लोग थोड़े उच्छुक हैं उनके अस्तवल में आपको गोड़े ज़रूर दिख जाएंगे गोड़े दुनिया में लगबग हर जगा पाय जाते हैं आज तक अपने कई तरह की गोड़े देखे होंगे लेकिन आज की इस वीडियो में हम कुछ ऐसी गोड़े दिखाने जा रहे हैं जो दुनिया के सबसे मैंग और खुबसूरत कुछ गोड़े हैं कुछ गोड़े पूरी तरह से काले हैं और कुछ गोड़े पूरी तरह से सफेद तो आज की वीडियो में आप चो गोड़े दिखेंगे वो वाकई आपको हैरन कर दिखेंगे इस वीडियो को दिखने के बाद आप यही सोचेंगे कि हमें नहीं पता था कि दुनिया में इतनी खुपसूरत गोड़े भी होते हैं नमस्कार दोस्तो ओपेलर्ट यूटूब चैनल में आपको फिर से स्वागत है जिन लोगों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है क्रूपिया करके इस चैनल को सब्सक्राइब करे क्योंकि हम आपके लिए ऐसी informative वीडियो हर दिन लाते रहते हैं तो चलिए बिना किसी देरी किये शुलू करते हैं आज का वीडियो दुनिया के सबसे खुपसूरत गोड़ो के लिस्ट में वाइड डोड़ सामिल है आप अपने जीबन में कम से कम एक बार इस गोड़े को देखना चाहेंगे क्योंकि ये गोड़े आमतर पर ग्रे कलर की होते हैं पर कुछ जेनेटिक चेंजर्स के कारण ये गोड़े पूरी तरह से सफेद होते हैं सफेद गोड़े दुनिया में कम ही देखने को मिलते हैं ये गोड़े पूरे दूद की तरह सफेद होते हैं तरसल ये गोड़े अनुवंचिक पोशन के कारण इतने सफेद होते हैं ये गोड़े इतना रेयर है कि दुनिया में बहुत कम लोगों के पास ही मोजूद हैं। इसके अलावा इस प्रजातिके गोड़े की आखे ब्राउन और नेले भी होते हैं। जिससे ये गोड़े बेहत खुपसूरत लगते हैं। आप ये सुनके चौक जाएंगे कि कुछ सफेद गोड़ों के बाल गुलाबी भी होते हैं। और ये गुलाबी रंग उनके जेनेटिक डिजॉर्टर की कारण है। और अगर आप इस गोड़े को खरीदना चाते हैं तो आपको तीन कड़ों रूपे खर्च करना पड़ेगा। फ्रोजन होर्ज भी दुनिया के सबसे खुपसूरत और मैंगे गोड़ों के लिश्ट में सामिल है। दुनिया में बहुत सारे घोड़े हैं लेकिन फ्रोजन जैसे दूसरे कोई घोड़े दुनिया में नहीं है। फ्रोजन घोड़े बहुत सांदर और एक्स्पेंसिव होते हैं। इसके अलावा इस घोड़े के प्रजाती बहुत ही रेयर होते हैं। ये गोड़े ज्यादतर नेदरलेंड में पाए जाते हैं ये गोड़े आपको नेदरलेंड की किसी भी पहारी इलाके में मिल जाएंगे इन गोड़ों को ज्यादतर रेसिंग और राइडिंग के लिए खरीदा जाता है पहले ये गोड़े ग्री रंग में मिलते थे लेकिन अब ये गोड़े काली रंग में मिलते हैं ये गोड़े खुपसुरत होने के साथ साथ महंगा भी है इसलिए इस गोड़े की एक की कीमत है लगबग दो कड़ो रुपे अगर आपके पास दो कड़ो रुपे है तो आप इस गोड़े को करिच सकते हैं इसका नाम सुनके आप तोड़ा डिज़पॉइंट हो सकते हैं पर ये गोड़े दुनिय के जबसे खुपसुलत और महेंगी गोड़ो की लिस्ट में शामिल है गोड़े का ये नाम उनके प्रजादी को तरशाता है हम आम तोर पर जो गोड़े देखते हैं वो ग्रे, ब्राउन और काले रंके होते हैं लेकिन वीडियो में आप जो गोड़े को देख रहे हैं उसका रंग बिलकुल है ये गोड़े तरकी में पाये जाते हैं और तर्की का रस्ट्य परशू घोड़े ही हैं ये घोड़े बहुत ही रेयर होते हैं और कहा जाता है कि पूरे दुनिया में इस प्रजाती के केवल 6,000 घोड़े मौजूद हैं कहा जता है ये गोड़े दुनिया के सबसे मैंग गोड़ों में से एक हैं ये गोड़े अपने ताकत और राफ्तार के लिए पूरे दुनिया में मशूर हैं इस गोड़े की एक की किमत है 3,50,000,000 रुपे अब आप सोच रहे होंगे कि ये कैसे गोड़े हैं दोस्तों ये गोड़े एकदम यूनिक होते हैं जब आप पहली बार की तरह इन्हें देखते हैं तो आपको अपने आखों पर यकिन नहीं होगा दुनिया के सबसे खूबसुद और मैंगी गोड़ों की लिष्ट में इसी रखा गया है ये गोड़े मुख की रूप से स्कोटलेंड में पाए जाते हैं स्कोटलेंड में गोड़े की काफी चच्चे की जाती है ये गोड़े बहुत सांत होते हैं और ये गोड़े ज़्यद लंबे भी नहीं होते इसलिए ये गोड़े पाली भी जाती है आम तोर पर ये गोड़े 2 फिट लबमा और 20 किलो वजन की होते हैं इसके अलावा इस गोड़ों के पाल बेहत मुलायम और खुबसुरद होते हैं स्कॉटलैंड में इस गोड़ों की दुआरा बहुत सारे काम करवाया जाता है बाकी गोड़ों की तुलन में ये गोड़े बहुत छोटे और सांधार होते हैं इसलिए इनका देखवाल अच्छे से की जाती है इन गोड़ों की कीमत एक करोड रूपे से ज्यादा होते हैं अब तक अपने जितने भी गोड़े देखे हैं इनमें ओल्डेंबर्ग गोड़ा सबसे महगा है जब आप इस गोड़े को देखेंगे तो समझ जाएंगे कि मैं असा क्यों कह रहा हूँ ये गोड़ा इतना ही कुपसूरत है कि लोग इस गोड़े को देखते रह जाते हैं ये गोड़े बहुत ताकदवर होते हैं इसके अलावा इस गोड़े में कुछ एक्स्रा-ओर्डिनरी विशेस्ताय मौजूद्य हैं जो इसन बाकी सर्वी गोड़ से अलग बनाते हैं ये गोड़े बहुत ही लंबे होते हैं इसलिए ये गोड़े बहुत ओचे चलंग लगा सकते हैं इसलिए आज ये गोड़ा स्पोर्सवर्ट्स के रूपे लिये जाते हैं ये गोड़े अधिक तर जर्मानी में पाय जाते है और जर्मानी में इन गोड़ों को खास ट्रेनिंग दी जाती है ये दुनिया के सबसे मैंगे गोड़ों में से एक है इस गोड़े को खरीदने के लिए आपको दो कडोर पचास लाग रुपे खर्च करने होंगे हमारे वीडियो में सबसे मैंगा गोड़े के लिष्ट में अपलुसा गोड़ा नमबर एक पर है अगर आप इस गोड़े को पहली बार की तरह देखेंगे तो सोचेंगे कि किसी ने इसके उपर काले रंग पिंट कर दिये हो पर असल में ऐसा नहीं है इस गोड़े के जैसे कलर आप देख रहे है वो उसका नेच्रल कलर है ये गोड़े अपने स्पीट के लिए दुनिया भर में लोग प्रिये है ये गोड़ा आठ फिट लंबा और इसका वर्चे लगबग 500 किलोग्राम के आस पास है ये गोड़ा अधिकतर नौर्ट अमेरिका में पाये जाते है इन गोड़ों की कीमत 4 करोर रुपे है अगर आपके पास 4 करोर रुपे है तो आप इस गोड़े को खरीच सकते है दोस्तो आपने देखा कि दुनिया में घोड़े कितने खुब्सूरत और महांगे होते है आपको कौनसा घोड़ा सबसे ज़्यादा पसंद आया हमको कॉमेंट में ज़रूर बताए वीडियो अगर एच्छी लगी है तो लाइक करे चैनल में नए आया है तो सबस्क्राइब करे तो मिलते हैं जल्दी कोई नए टॉपिक के साथ